हेलो प्रेंट्स आप सभी का स्वागत है मेडिकल नर्सिंग हेल्प लाइन में तो आज अपन डिसक्रेशन करने वाले एससी नर्सिंग ओपिसर एक्जाम जो कंड़क्ट होने वाला है साथ जुलाई दोजार चोईस को उसके सलेबस के अकोर्डिंग जो टोप 101 टोपिक है य यानि ESIC खुद कंड़क्ट नहीं कराएगी जैसे पिसले 2018 के अंदर कराया था इस बार UPSC कंड़क्ट कराने वाली है तो थोड़ा सा पेपर का लेवल है वो दिल्ली एम्प्स जैसा आपको देखने को मिल सकता है दो कंडिशन हो सकती है या तो यह होस देखने को मिल सकता है कि प्रिवेस एर के जितने भी पेपर्स है उन्हें से पेपर्स ले लिए जाए यह यह चीज़ देखने को मिल सकते ही कुछ नया ही आपको देखने को मिले क्योंकि इस बार जो एक्जाम कंड़क्ट कराने वाली है वो UPSC कराने वाली है तो आपकी तयारी जो हो रहेगी वो UPSC के अकोर्डिंग आपको करना है पिछले ESIC पेपर के अकोर्डिंग नहीं करना है ठीक है बाकी जो अभी चल रहा है जिनका दिल्ली एंस के जो पेपर कर रहते हैं उसको ऐसे ही कंट्यूनिव अपन को रखना है ESIC नर्सिंग ओपिसर एक्जाम जो UPSC के थूरू कंड़क होगा उसके सलेबस के अकोर्डिंग जो टोप 101 टोपिक है उनके बारे में अपन डिटेल से बात कर लेते कि कौन से टोप 101 टोपिक रहने वाले हैं यह जो टोपिक्स रहने वाले हैं वो सब्जेक्ट वाइज अपन डिसकसन करेंगे कि कौन कौन से आपके रह सकते हैं तो साइकोलोजी एंड सोसे लोजी साइकोलोजी एंड सोसे लोजी में जो फ़र्स टोपिक है वह आपका रहने वाला है मेरीज या जो टाइप्स ओप मेरीज होते हैं अलग-अलग टाइप्स ओप मेरीज होते हैं उनके बार में क्यूसन पूछ जो सकता है दूसरा रहने वाला है आपका नोर्मली जो am I is related, इस से related हो आपका mental intelligence से related, आपका नोर्मली questions रहने वाला है, तीसरा जो topics रहने वाले हैं वो हो सकता आपकी theory से related हो, जिससे addiction theory होगी, math law hierarchy theory होगी, pigate theory होगी, segment fraud आपकी theory होगी, तो इन से related आपके normal questions पूछ जा सकते हैं, यह तीन important topic है, psychology and sociology subjects के अंदर, तो इसी परकार अपन दूसरा subject ले लेते हैं, कि दूसरे subject के अंदर क्या-क्या important topics आपके हो सकते हैं, तो दूसरा subject है, आपका normally क्या रहने वाला है, आपका management, क अगर आपन बात करेंगे कि कौन सा topic important हो सकता है, तो इसके अंदर firstly आपका रहने वाला है, inventory analysis, जो आपका ABC होता है, FSN होता है, VED, जो inventory analysis होता है, उससे क्योशन पूछ सकते हैं, आपके leadership, से क्योशन पूछ सकते हैं, कि जो leader होता है, वो किस type से आपका हो सकता है, अलग-अल parts होते हैं, ICU होते हैं, OT होते हैं, OPD होते हैं, उनके अंदर next patient ratio कितना होना चाहिए, इसके अलावा आपका अगला topic हो रहेगा, post corp, कौन सा रहेगा, post corp, आपका रहने वाला है, इसके अलावा आपका जो रहेगा, वो हैंडरी files के 14 principles में से आपका question पूछा जा सकता है, तो यह management से related पांच आपके important topic है, कौन-कौन से होगे, inventory analysis हो गया, leadership हो गया, nurse patient ratio हो गया, post corp, रहेगा, Henry files, 14 principles, यह आपके रहने वाले हैं, इसके अलावा आपन चलते हैं, अगले अपने subject पे, कि कौन सा subject है, उसमें से क्या-क्या question पूछा जा सकता है, जैसे कि आपको सामने करने को मिल रहा है, कि आपका कौन सा subject है, अपन, fundamental of nursing, तो यह आपका subject है, इसके अंदर जो important topics रहने वाले हैं, वो कौन से रहने वाले, जैसे first important topics है, आपका vitals, normal vitals हो सकते हैं, अब normal vitals हो सकते हैं, इसके अलावा दूसरा topics रहने वाला है, आपका blood transfusion, क्या रहने वाला है, blood transfusion, तीसरा आपका जो topics रहने वाला है, इंपोर्टेंट वो रहेगा आपका IV transfusion, तीसरा कौन सा रहेगा, IV transfusion, तो तो टोपिक रहने वाला है, वो आपका chest tube drainage, क्यारेने वाला है, chest tube drainage, आगला जो topic रहने वाला है, most important topic CPR, क्यारेने वाला है, आपका CPR, जिससे mainly आपको exam किसम देखने को मिल सकते हैं, देखो यूफेस ही जो exam conduct कराएगी, वो normally इसी level पर आपका कराने वाली है, जिससे CPR से related होगे, और जो बाकि अपने टोपिक बताए, उन से related ज्यादा exam equation देखने को मिल सकते हैं, इसके आपको देखने को मिलेगा, अगला topic electrolytes, जिससे आपके के LCM हो हो गया, आपका normally phosphorus हो गया, तो इन से related जैसे abnormal, normal, यह आपके normally exam equation देखने को मिल सकते हैं, पोजिशन, अगला topic आपका position, इसके आपका tubing से क्यूशन पूश सकते हैं, जिससे endotracheal tube हो गई या आपका, या tracheal stomach tube हो गई आपकी, तो tubing से related आपके exam equation देखने को मिल सकता है, इसके अगला oxygen से related आपको exam equation देखने को मिल सकते हैं, जिससे nasal prong हो गया, आपका वेंचरी mask हो गया, NRBM हो गया, तो इन से related आपका exam equation देखने को मिल सकते हैं, तो यह total 9 topic है, अफवान के अंदर, fundamental of nursing के अंदर, जो आपके exam के लिए important रहने वाले हैं, इसके अलाव अगर आपन बात करेंगे, आपका अगला subject है, आपका normally, communication, education, technology, अगला टोपी कहा है, communication, education, technology, जिसके अंदर, first important topic है, आपका communication, कौन से टोपी का आपका, communication, यानि, communication, जिससे one way, two way, verbal, non-verbal, इसके क्या-क्या आपके barrier हो सकते हैं, तो यह इस परकार आपके normally देखने को मिलेगे, यानि कौन सा channel है, कितने process होते हैं, कितने step होती है, तो यह normally आपके exam किशन देखने को मिल सकते हैं, आगला topic है आपका health education method, जैसे lecture method होगे, scale आपके other method होगे, तो उन से related भी exam किशन आपको देखने को मिल सकते हैं, कि कौन कौन से education के आपके method होते हैं, तो यह CET communication education technology से आपका important topics रहते हैं, आगला subject है आपका pediatric, child health nursing, child health nursing से कौन गोन से आपके important topics रहने वाले हैं, वह अपन देख लेते हैं, first आपका important topic रहने वाला growth and development milestones, जो आपके milestone से growth and development के अंदर, वो बहुत ज़्यादा आपके exam के लिए important है, जिसे height हो गया, weight हो गया, mid arm circumference हो गया, इसके आपका language हो गया, motor development हो गया, तो यह जो milestones है, आपके exam के लिए बहुत ज्यादा important है, इसके आपका topic रहने वाला है, इसके आपका topic रहेगा, आपका reflexes, इसके आपक important topic रहेगा, एपकार, क्या रहने वाला है, इसके आपका बात करेंगे, आपका important topics रहने वाला है, joint disc, आपके pediatric के अंदर क्या रहेगा, जो इन डिस रहेगा, इसके आपका top, आपका normally, आपका रहने वाला है, यह आपका important topic है, इसके आपका heart syndrome disease, pyloric estonesis, celiac disease, यह भी आपके exam क के लिए बहुत ज़्यादा important topic है, इसके लाँ cystic fibrosis, इसके लाँ का KMC, कंगारू mother care, इसके लाँ spina bapida and hydrocephalus, आपके लिए important है, cleft lip and cleft palate, यह दस आपके pediatric के अंदर आपके important topic रहने वाले है, ESIC nursing officer exam के लिए जो conduct करा रहा है, UPSC, कौन conduct करा रहा है, UPSC, कौन conduct करा रहा है, एक खास information है, UPSC के according, जो UPSC exam conduct करा रहेगा, उसके according ही अपन test series लेके आ रहे है, ESIC nursing officer के लिए, total test रहने वाले हैं, आपके 20, total test कितने रहने वाले हैं, आपके 20 test रहने वाले हैं, सारा आपके syllabus के according रहेगा, आपका test series, जो UPSC exam conduct करा रहेगा, उसके according ही आपके ये question answer आपके रहने वाले है, total 20 test series हम लेके आ रहे हैं, UPSC, ESIC nursing officer exam के लिए, तो उसको जोइन करने के लिए, टेलिग्राम का link देर का है, description में, तो उसको जल्दी जाके join कर लीजे, बहुत ज़्यादा affordable rate के अंदर आपके ये test series आने वाली है, और बहुत अच्छे level के questions रहने वाले हैं, क्योंकि ये test series जो बढ़ना रहे हैं, उसके अंदर included है, बहुत सारे जो पहले से लगे वे nursing officer है, याने total ये 20 person की एक तरह से अपन मान सकते हैं, members जो लोक्स है, उनकी एक तरह से test series रहने वाली है, जो दिल्ली Amps, ESIC, railway या other other exam के अंदर लगे test series त्यार की गई है, तो 20 test series ये रहने वाली है, जो आपके exam के लिए बहुत ज्यादा beneficial हो सकती है, तारी test series रहेगी according to UPSC, ESIC nursing officer exam, तो अगले topic पे अपन चलते हैं, यान तो इस test series को join करने के लिए, टेलिग्राम में जो link दे रहे का है, उसको जल्दिस से join कर लीजे, बहुत बहुत ज्यादा affordable rate में आपको 20 test series आपको देखने को मिलेगी है, बहुत ज्यादा अच्छे question इसके अंदर देखने को आपको मिलने वाले हैं, अगला जो आपका subject है, वो रहने वाला OBG, OPS, तो OBG के अंदर जो important topics है, वो कौन कौन से है, menstrual cycle, कौन सा है, menstrual cycle है एक important topic हो गया, अगला ही इसके अंदर important topic है, आपका pregnancy changes और pregnancy के अंदर कौन कौन से science आपके देखने को मिलेंगे, नॉर्मली, इसके अला आपका नॉर्मली, labor stage, जो labor stage है, उसके अंदर जो vital monitoring हो गही, या कितने कितने time की ये stage होती है, कौन कौन सी ये stage होती है, तो उनके बारे में क्यों medical termination of pregnancy के बारे में आप से क्यों स्कुशन पूचे से सकता है, अगला टोपी का fetal, skull and maternal pelvis से related आपको एक्जामी के संदेखने को मिल सकता है, placenta and amylical cord abnormalities से related आपको एक्जामी के संदेखने को मिल सकता है, पार्टो ग्राफ से related आपको एक्जामी के संदेखने को मिल सकते हैं, जीडियम, gastrational diabetes mellitus इससे आपको एक्जामी के संदेखने को मिल सकते हैं, इसके अलावा इसमें आपका topic है, HIV in pregnancy, अभी जी के अंदर टोटल ये 10 आपके important topic रहने वाले हैं, जिसके जो आपको ये साइसी एक्जामें देखने को मिल सकते हैं, अगला subject है आपका research, research से आपको क्या, क्या, आपको topic exam में देखने को मिल सकते हैं, research के अंदर आपके include है, data presentation chart जिससे आपका pie chart हो गया, var diagram हो गया, इसे related आपके exam हैं, को मिल सकते हैं एरर टाइप वन एरर टाइप टू एरर से एक्जामे को संदेखने को मिल सकते हैं वेरियाबल्स एंड हाइपोथेसिस इस्टोफिक से रिलेटेड आपको एक्जामे को संदेखने को मिल सकते हैं उनसे रिलेटेड आपको एक्जामे को संदेखने को मिल सकते हैं यह कुछ पांच इंपोर्टेंट ट्पिक रिसर्ट से रेलेटेड इसट रहेगा इस्टरिलाइज़स्चन मैफ़ड। इससे रिलेटेड आपको इग्जामेक यूशन देखने को मिल सकता है अगला आपका सब्जेक्ट है अगला आपका सब्जेक्ट है फार्माकलोजी फार्माकलोजी में क्या टोपिक देखने को मिल सकते हैं एक्जाम में एंटि साइकोटिक ध्रक्स से रिलेटेड आपको एक्जामी को संदेखने को मिल सकते हैं लेतियम से रिलेटेड आपको एक्जामी को संदेखने को मिल सकते हैं अग अगला टोपिक है आपका एट्रोफिन इसके आला आपका टोपिक है एंटिडोट और टेरेटो जैनेट सीटी जो ड्रक्स होती है नोर्मोली उनसे रेलेटिड आपको एक्जामे के उसन देखने को मैं सकती है तो टोटल आठ यह इंपोर्टेंट टोपिक है किसके अंदर फार मेंतल हैह सिंग मैंटल है नर्सिंग के अंदर फर्फ्ट इंपोर्टेंट टोपिक वो कॉन सा रहने वाला आपका एसीटी वोगों से लनेंगोंसे अगूम कॉनों से आपके का होता है अगला फिल्क त हौन सा परनाइडอง अपकर हो गया हो ये उरेत्रेया हो गया ये टार्मिनोंटी से सब्सक्राइब सकता है तीसों फैर्निया औत्व पिछटेट मिप्जांट को सन दों सब्के хот ऐल कोबिया कि एङ्ञान को उस्प्राइब करने को सकता है अग्ला टॉपिक है सुमेटो फॉर्म disorder so matter for me disorder अगला टोपिक है alcohol abuse अगला टोपिक है आफका phobia तो यह कुछ आपके इंपोर्टेंट टोपिक है टोटल नाइन इंपोर्टेंट टोपिक है किसके अंदर आपके mental health nursing के अंदर तो यह आपके कुछ important topic जिसे रिलेटे आपके इंपोर्टेंट सब्जेक्ट है कि अगला सब्जेक्ट है आपका नॉर्मली सी अचल कम्यूटी हाल्ट नर्सी नेको नॉर्मली बहुत important subject है यह याद रुखना इसलिए important subject है क्योंकि यूपियस दो एक्जाम कंड़क्ट कराता है कई वार इस से related topic execution वह अपने exam के अंदर भी दिदेता है जो से वाइटल aesthetics हो गया अच्छ डियाई पी क्यों लाई या hunger index से related हो गया इसके लाग क्या नहीं vaccination है इस से रिलिटेट भी UPSC के अंदर exam में देखने को मिलते हैं तो आपके एक्जाम यह साइसी प्रसेप्टिव आपके लिए इंपोर्टेंट टोपिक है इंडेक्स बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट टोपिक है अकोर्डिंग टू यू पी असी जो आपके एससी नर्शिंग अपिसरा उसके अग्णवाडी वरकर एनम हो गया इससे रेलेटड एक्जामिक यूशन आ सकता है बहुत इंपोर्टेंट टोपिक है प्रोग्राम्स यू पी ये अपने एक्जाम के अंदर भी इसको इंक्लूड करता है तो ये शींग ऑपिसर एक्जाम के अंदर ये जरूर्वर देखने क को मिल सकते हैं इन्वार्मेंटल और हेल्थ एजेंसी होती है इंटरनेशनल एजेंसी तो उनसे रेलेटड भी एक्जामिक यूशन आ सकता है अगला है कम्यूक्यबल डिशीज में ज्यादा डीप के अंदर क्यूशन नहीं पूचा जाता है मेली जो हाइलाइट पॉइंट ह होते हैं बहुत जो बेसिक्स क्यूशन होते हैं उनसे रेलेटेड आता है जैसे पीलियो मॉर्फिजम किसे के अंदर देखने को मिलता है इसके हला अगर आपन बात करेंगे सिक टेस्ट किसके अंदर ते अपन करता है पीस्तू पिस्टूल किसके अंदर देखने को मिलता है है डायरिया किसके अंदर देख तो बैसिक जो टोपिक्स होते हैं उनसे रिलेटेड आपके एक्जामें के सुन देखने को मिलते हैं तो यह सीचन से रिलेटेड इंपोर्टेंट टैन टोपिक है दस टोपिक है बहुँची आपको एक्जाम में इस सब्जेक्ट से देखने को मिल सकते हैं आगला आपका है नॉर्मली है जो रहने माला लास्ट अपजरेक्ट पूरिक्ट टोपिक पूछे जा सकते हैं पूर्स्टार्शंहं से रिलेटेड इस अपोपिक कॉपी डि 2021 अगला है आपका टी भी श्चानacción encantat 222 यौदalk अगला है आपका अस्तमा इसके बारे में इमेज देखे पूछ सकते हैं हाइपकेसी अपर अगला टोपीक है डियम डियाबटीज मैलाइटस से रिलेटेटेट देखने को मिल सकता है अगला टोपीक है एडिसंस अगला टोपीक है अगला टोपीक है अपका बार्न इसके लाँ आपका मेंजाइटिस इसके लाँ आपका क्रेनियल नार्व अगला टोपीक है जीसियास इसके लाँ आपका है इंजरी इसके लाँ आपका स्पाइनल इंजरी इसके लाँ आपका स्रवाइकल केंसर अगला टोपीक आपका ब्रेस्ट केंसर इसके लाँ ग्लुकोमा इसके लाँ का है ओटाइटिस दिया इसके लाह रूमेटिक फिवा और लास्ट टॉपिक रहेगा वह ओस्टियो पॉरोसिस यानि यह टोटल ट्वंटी एट टोपिक है अमसन के अंदर तो यह जितने भी अपने सब्सक्राइब देखें तो टोटल अगर टोपिक अपन काउंट करेंगे तो रहेंगे आपके 101 यानि 101 जो आपके इंपोर्टेंट टोपिक है वो आपके रहने वाले हैं यह सारे टोपिक रहने वाले हैं अकोडिंग टू यूपीयसी पैटन यानि यूपीयसी एग्जम कंटेक्ट कराने वाला है तो आपका लेवल थोड़ा सा पढ़ाईगा आपको हाई करना यूपीजी के अकोडिंग हमने टेस्ट तियार की है पोटल ट्वंटी टेस्ट रिजुस के अंदर है ट्वंटी मेंबर जो नर्सिंग ओपिसर लग चुके है उन सभी ने मिलके यह टेस्ट रिजित तेयार की है उसको जोईन करने के लिए आपको जल्दी से आपके जो डिस्क आंसर लेकर आने वाले यह जो आपका क्युस आंसर रहेंगे अंसी क्यूर रहेंगे वह आपके टोटली फिरी रहने वाले हैं किसके अंदर यूट्यूब के लिए टेस्ट इस अलक से रहेगी अपोड़ेबल प्राइस में आपको देखने मिलें की लेकिन एक चीज है जो आ हम सेक्ण कराएंगे कहां पर स्लिशन कराएंगे यहीं पर आपके यूटूब चैनल पर डेजल से बात करने वाले हैं यह देल्टल आम सी क्यों आपको देह करने को मिलेंगे प्लस इससे त्योरी रहेगी वह भी आपको देखरने को मिलेगी आपके अपने चैनल मेडिकल नरसिंग help line में तो यह important topic है तो exam भी बहुत जल्द आ गया है आपके साथ जुलाही को यह exam बहुत कम time है तो बहुत कम time है तो बहुत ज्यादा आपको मेनद करने पड़ेगी selection के लिए अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए बाकी जल्दी से टेलिग्राम चैनल जोइन कर लेजिए ताकि जल्दी से आपको UPSC Nursing Officer टेज स्रीज के बारे में अपडेट मिल जाए जो बहुत आफ़ोडेबल रेट पर रहने वाली है धन्यवाद